Good morning friends, welcome back to my channel. आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे अपने चैनल Vibha's Life में। होप करती हूँ सब लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। सो फ्रेंड्स, अभी हमको आज बनाना था चना दाल से नाश्ता और सब्जी दोनों। तो ये है एक कटोरी चना दाल जो कि हम भिगाए नहीं थे, अभी सुबह सुबह उठ के मूड किया बनाने का। तो अभी बस ये पानी गर्म करके, हल्का गुनगुना, ज़्यादा गर्म नहीं, गुनगुना करके इसको इसमें डाल दिए। ये फूल जाएगा एक घंटे में। और तब से आप लोगों को हम दिखाते हैं अपने रेणुकूट का मौसम, जो कि बहुत ही बढ़िया है एकदम। कल तो बहुत बारिश हुआ था, आ, सुबह में भी हुआ था, परसों शाम को भी हुआ था, लेकिन अभी तो बारिश नहीं हो रहा है, आ, लेकिन लग रहा है होगा, लेकिन कोई भरोसा नहीं है भगवान जी का। धूप भी हो सकता है और बारिश भी हो सकता है, क्योंकि मौसम का कुछ अता पता नहीं है।
हाँ जी। Hello, good morning.
Good morning.
Very good morning.
Very very good morning.
ये मेरे बगल की हैं। <laughs> आ, ये कचड़ा वाले सब आके खड़े हैं, तो ये भी एक ड्यूटी है कचड़ा जाके देने का। हम तो देते नहीं हैं, बस सीधे प्लास्टिक में बांध के वहीं रोड के पास रख देते हैं, अपना आते हैं सब ले जाते हैं, वहीं पे सामने रोड पे ही रख देते हैं, मतलब मेन रोड पे नहीं, थोड़ा इधर जहाँ गाड़ी खड़ी है। और उसके बाद ये देखिए अभी किट्टू सोया है और आज मेरे को उठने में लेट हो गया था। इधर अब लेट से उठते ही हैं। आप लोगों को हम घड़ी दिखाते हैं, देखिए अभी टाइम हो रहा है सात पाँच और हम उठे हैं सवा छः बजे। सवा छः बजे उठे, पानी आ गया था, पंद्रह मिनट बस बाकी था पानी आने, मतलब जाने के लिए, साढ़े छः तक आता है। फटाफट से बस पानी भरे हैं और झाड़ू पोछा मेरा हो चुका है। <coughs> सॉरी। और अभी ये देखिए हम अपना झाड़ू पोछा सब कर लिए थे, फिर उसके बाद नहा लिए। आज नहाने के बाद खाना बनाने के लिए आए हैं किचन में। नहाने के बाद हम मसाला पीस लिए थे। मसाले में हम धनिया, मिर्चा, लहसुन, प्याज बस यही पीसे हैं, जीरा मरीच। और उसके बाद ये देखिए ये बहुत ही पतला वो लौकी ले आए थे, एकदम पकौड़ी वाला। तो इसको देख के पकौड़ी खाने का मन कर रहा था, तो हम कहे आज बनाते हैं पकौड़ी। और ये चना दाल भी मेरा फूल चुका है, तो इसको पीस लेंगे अच्छे से। और उसके बाद पकौड़ी बन रहा है तो चटनी तो चाहिए ही, एकदम बिना चटनी का पकौड़ी क्या ही मज़ा आएगा। तो चटनी हम बनाएंगे धनिया, टमाटर, मिर्चा, लहसुन का, अदरक का। और ये हरा धनिया है। आजकल बरसात में हरा धनिया इतना जल्दी सड़ जा रहा है ना।
अभी दो दिन पहले ले आए थे तो इसको साफ़ करके रखे थे, फिर एक एक पत्ती पीला होने लगा है, बहुत जल्दी सड़ने लगता है ये। तो बस इसी को अपना जो भी पीला हो रहा था पत्ती है छाट करके फिर से एक बार, और इसका अभी चल रहे हैं सब धुलेंगे, उसके बाद इसका बना लेंगे हम चटनी, ये टमाटर मिर्चा अदरक लहसुन। और उसके बाद ये देखिए ये है चना दाल जो कि हम अभी इसका पेस्ट बनाए हैं। तो इसको आधा रख लेंगे सब्जी के लिए और आधा बनाएंगे हम पकौड़ी। हाँ, आज चने दाल का ही सब्जी बनाएंगे। इसका हम शुरू से ही मेरा मन था कि आज सब्जी इसी का बनाएंगे। पकौड़ी तो लौकी को देख के मन किया पकौड़ी बनाने का। और ये आधा निकाल करके उसमें हम थोड़ा चना चावल का आटा मिला लिए हैं पकौड़ी में। चावल का आटा डालने से ना बहुत ही कुरकुरा हो जाता है, एकदम बढ़िया। और उसके बाद इसमें अब थोड़ा सा डाल लेंगे अजवाइन और जीरा। और उसके बाद इसमें थोड़ा थोड़ा सा डालेंगे, ये देखिए थोड़ा सा मिर्ची पाउडर डाले हैं क्योंकि हरा मिर्ची इसमें पेस्ट बनाए हैं जो उसी को डालेंगे, लेकिन थोड़ा मिर्ची पाउडर भी डाल दिए जो एकदम तीखा रहता है चटपटा तो ही अच्छा लगता है। और इसमें अभी डाल लेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर कलर के लिए, कलर अच्छा आ जाता है हल्दी पाउडर से, बढ़िया लगता है देखने में भी और खाने में भी अच्छा लगता है। तो और ये जो हम पेस्ट बनाए हैं मसाले का, इसी में से दो तीन चम्मच इसमें भी डाल लेंगे पकौड़ी में, आ, क्योंकि इसमें वही जीरा मरीच लहसुन अदरक का सबका पेस्ट है, तो ये अच्छा लगेगा पकौड़ी में। और उसके बाद इसमें डाल लेंगे नमक, नमक शमक। तो अभी देखिए अभी डाल लिए हैं, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसमें अभी थोड़ा सा पानी मिक्स करेंगे, ज़्यादा नहीं करेंगे, नहीं पतला हो जाएगा तो फिर लिपटेगा नहीं लौकी पे। तो इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसको मिक्स करेंगे अभी और देखेंगे कि ये मतलब अभी कितना इसमें और पानी जाएगा, तो थोड़ा और डालेंगे, पहले एकदम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए ये एकदम बढ़िया से हम मिक्स कर लिए हैं और इसमें अभी थोड़ा सा और पानी जाएगा, बस ज़रा सा, ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे एक ही बार, नहीं तो फिर जैसा बताएं गीला हो जाएगा तो फिर लिपटेगा नहीं लौकी पे। और ये अभी हम मिक्स तो कर रहे हैं, लेकिन अभी जस्ट हमको बताएं कि ये किट्टू भी कहीं चला गया सो के उठ के, और ये भी चले गए। अभी पकौड़ी खाने वाला कोई नहीं। और पकौड़ी का तो ऐसा है कि जब तक आप गरम गरम खाइए तभी मज़ा आता है, ठंडा होने पे मज़ा नहीं आता। और ये हम हींग भूल गए थे इसमें मिक्स करना, तो हींग डाल देंगे और इसको अभी रख देंगे।
जैसा हम आप लोगों को बता रहे हैं कि मेरे यहाँ भी पकौड़ी खाने के लिए कोई नहीं है, तो अब हम सोचे अब हम बना लेते हैं खाना ही, क्योंकि अभी पता नहीं कब से आएंगे, फिर हम पकौड़ी बनाएंगे, फिर खाना बनाएंगे। मेरा सारा दिन तो इसी में निकल जाएगा, किचन में ही खड़े खड़े। आ, तो हम अपना खाना बना ले रहे हैं, फिर वो लोग आएंगे तब हम पकौड़ी बनाएंगे। <clears throat> और ये हम चावल रख दिए हैं हीटर पे पकने के लिए, और अभी अब हम बना लेंगे ये सब्जी का जो हम रखे थे आ, बेसन, उसमें ये दो तीन चम्मच जो मसाला हम पीसे हैं उसको डाल लेंगे और इसमें हल्दी पाउडर डाल लेंगे और उसके बाद इसमें थोड़ा सा हींग भी डाल लेंगे और उसके बाद इसको अच्छे से एकदम मिक्स कर लेंगे। और अभी तेल डाल देंगे कढ़ाई में, लेकिन अभी सोचे ना अभी इस कढ़ाई में नहीं, क्योंकि इसी में हम सब्जी बनाएंगे तो इसमें डालेंगे तो बाद में पकौड़ी भी इसी में हम छान लेंगे। तो इस अभी सब्जी बनाने के लिए भी हमको इसको पकौड़ी ही बनाना है। तो ये खूब फेंटेंगे एकदम एकदम इतना फेंटना है कि जितना ये थोड़ा सा हम इसमें प्याज भी डाल दिए, बहुत ज़रा सा बारीक कटा हुआ, और इतना फेंटना है जैसे हम लोग कढ़ी का पकौड़ा का दाल फेंटते हैं उस तरीके से कि एकदम मतलब मुलायम हो जाए, अंदर तक ग्रेवी चला जाए। तो बस अब इसी तरह छोटा-छोटा हम इसका पकौड़ी बना लेंगे पूरा। और इधर मेरा चावल भी हो चुका है, अभी अब पक चुका है अभी, तो ये एकदम मतलब पसाने लायक हो गया है। तो हीटर को बंद कर देंगे और चावल भी हम अपना पसा लेंगे। अभी तब से इधर मेरा पकौड़ी हो रहा है, इसको भी अभी चला देंगे, पलट देंगे पूरा पकौड़ी और इसको धीमी आंच कर देंगे। आज मेरे यहाँ सारा काम उल्टा पुल्टा हो रहा है। <laughs> आज नाश्ते के टाइम खाना, खाने के टाइम नाश्ता, सब यही हो रहा है। तो लेकिन गर्मी है, खाना बना देंगे, इतना जल्दी ठंडा नहीं होता है खाना, गर्म ही रहेगा। और तभी मेरा चावल देखिए हम पसा लिए हैं और अभी इसको इसी हीटर पे रख देंगे ना तो ये एकदम बढ़िया से इसका पानी जो थोड़ा मोड़ा होगा सूख जाएगा। और इधर मेरा पकौड़ी भी हो चुका है एकदम, हमको एकदम करारा नहीं इसको करना है, एकदम कुरकुरा नहीं करना है, बस ये हो जाए, पक जाए, इसका कलर चेंज हो जाए, बस उतना ही करना है, क्योंकि इसका हमको बनाना है सब्जी। तो अब इसमें जो हम मसाला डाले हैं ना उसका फ्लेवर तो वह बहुत ही अच्छा आता है सब्जी में। आ, तो अभी देखिए कढ़ाई हटा करके ये कढ़ाई रख लेंगे, इसमें बनाएंगे सब्जी। तो इसी का तेल लेकर के इसमें डालेंगे, गरम भी है और इतना तेल भी है। और अभी जब वो लगाएंगे तब पकौड़ी बनाएंगे, तब से हम अपना सब्जी भी बना लेंगे, तो मेरा टाइम बच जाएगा ऐसे। आ, तो सब्जी बनाने के लिए तेल तो गरम ही था, फिर भी और <laughs> गरम हो गया। इसमें जीरा और एक मिर्चा और हींग डाल दिए हैं। जीरा मेरा चटक चुका है तो अभी इसमें डाल देंगे प्याज।
दो ठो काट लिए हैं छोटा छोटा मीडियम साइज़ में, और इसको अच्छे से भून लेंगे ब्राउन होने तक। तो ये देखिए मेरा प्याज पक चुका है। तो अभी इसमें हम हल्दी पाउडर डाल देंगे। हल्दी पाउडर डाल करके इसको भून देंगे अच्छे से, तो मेरा हल्दी पक जाएगा। और उसके बाद इसमें ये जो बनाए हैं मसाले का पेस्ट, ये पेस्ट हम बनाए हैं सूखा धनिया, हरा मिर्ची, लहसुन, जीरा, मरीच और एक प्याज, ये पेस्ट बनाए हैं। अभी इसको डाल करके इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद इसमें थोड़ा सा डालेंगे गरम मसाला। गरम मसाला का स्वाद अच्छा लगता है, तो हमको तो बहुत पसंद है <laughs> गरम मसाला, लेकिन हर सब्ज़ी में नहीं डालते हैं क्योंकि नुकसान भी करता है। तो अभी मेरा मसाला पक चुका था, तो ये जो बेसन वाला कटोरी था उसी को धुल के उसी का पानी है इसमें हम डाल रहे हैं। बेसन का पानी रहेगा, थोड़ा ग्रेवी भी गाढ़ी हो जाएगी। लगा था कटोरी में तो वो भी मेरा सही हो जाएगा, मतलब वेस्ट नहीं जाएगा। और अभी इसमें नमक डाल के इसको ढक के एक उबाल आने देंगे। जब ये अच्छे से देखिए मेरा उबलते हुए इसको पाँच से सात मिनट हो गया है। अभी इसमें हम डाल देंगे पकौड़ी जो अभी बनाए थे। ऐसी सब्ज़ी बनाइए ना पकौड़ी का, अगर आप इस टाइम तो वहीं खा खा के आदमी एकदम थक जाता है, एकदम बोर हो जाता है। तो कुछ अलग खाने का मन करे, नया खाने का मन करे, चटपटा खाने का मन करे, तो बस ये सब्ज़ी बनाइए, बहुत ही टेस्टी यम्मी लगता है, एकदम मुर्गा मछली जैसे। जैसे हम कम तेल मसाला यूज किए हैं, आप लोग और ज़्यादा यूज करिए। तो इसमें मतलब तेल ज़्यादा डाल दीजिए, इसमें कश्मीरी देगी मिर्च ज़्यादा <laughs> डाल दीजिए, मसाला ज़्यादा डालिए, तो एकदम ये नॉनवेज को फेल कर देता है। और मेरा कम तेल मसाला में है, फिर भी स्वादिष्ट बहुत है, अच्छा है। आ, तो अभी मेरा सब्जी चावल हो चुका है और सभी लोग आ गए हैं, जैसे किट्टू और उसके पापा भी आ गए हैं। तो अब हम बनाने जा रहे हैं पकौड़ी। तो ये बेसन में हम सब कुछ तो डाले ही थे, लेकिन अभी इसमें अमचूर पाउडर थोड़ा सा डाले हैं। आ, अभी अमचूर पाउडर डाल करके आलू इसमें डिप करके इसको तेल में डाल दें। आलू नहीं, <laughs> सॉरी, ये लौकी, लौकी का भी बना रहे हैं, आलू का तो अभी बाद में बनाएंगे। तो ये देखिए मेरा हो चुका है लौकी का एकदम बढ़िया क्रिस्पी करारा करारा। तो इसमें जो चावल का आटा डाले हैं ना, उससे बहुत ही क्रिस्पी होता है। और एक एक कटोरी चना दाल में ये देखिए मेरा नाश्ता भी तैयार हो गया और सब्जी भी तैयार हो गया। तो एक कटोरी चना दाल में मेरा नाश्ता और खाना दोनों हो गया। और ये पकौड़ी और चटनी लगा दिए हैं, अब देने जा रहे हैं, क्योंकि पकौड़ी तो एक तरफ से बनता रहे, गरम गरम ही खाने में मज़ा आता है। इसमें एक हरा मिर्च हम लपेट के डाले हैं, उसी का इंतज़ार कर रहे हैं, मिर्च भी हो जाए। तो देखिए ये हो गया मिर्च, अब ले जा रहे हैं देने के लिए पकौड़ी।
सो फ्रेंड्स, वो खा लिए हैं, किट्टू पापा का हो गया और अब हम और किट्टू बैठे हैं। ये देखिए, ये प्याज का और ये आलू का और ये लौकी का। ये है मेरा आज का एकदम मस्त करारा करारा पकौड़ी। बारिश के मौसम में तो ऐसा नाश्ता खा के मज़ा ही आ जाता है। तो अभी हम और किट्टू बैठे हैं खाने। अभी खाना कोई नहीं खाएगा, खाना दो घंटे बाद सब खाएंगे, क्योंकि अभी पकौड़ी खा के ही सबका पेट भर गया है। तो बस अब हम बैठ के आराम से टीवी देखेंगे, मज़ा लेंगे पकौड़ी का। और फ्रेंड्स, पकौड़ी खाने के बाद एक डेढ़ घंटे के बाद हम खाना खाने बैठे हैं। तो ये देखिए, ये रहा मेरा आज का सब्जी <coughs> सॉरी, जो कि बहुत ही यम्मी बना है। और चावल एकदम सिंपल सा खाना, कोई ज़्यादा तेल मसाला नहीं, पकौड़ी खा के खुद ही उतना ऑयली हो गया है। बस अब खाएंगे और उसके बाद लेटेंगे। अगर आप लोगों को ये मेरा ब्लॉग आज का उल्टा पुल्टा ब्लॉग पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। और जो नए हैं मेरे चैनल पे सब्सक्राइब करके आप भी मेरे परिवार में शामिल हो जाइए। मिलते हैं आप लोगों से एक ऐसे ही अच्छे से नए ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।